आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि fake sponsorship को कैसे पहचानेंगे। तो सबसे पहले हमको ये जानना होगा कि स्पॉन्सरशिप होता क्या है। अगर आपको जानकारी है तो अच्छी बात, नहीं है अगर नहीं जानकारी है तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, आपको पता लग जाएगा कि स्पॉन्सरशिप क्या होता है, fake sponsorship को कैसे पहचानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। देखिए, स्पॉन्सरशिप में क्या होता है कि कोई भी कंपनियां आपसे जो है ब्रांड आपसे संपर्क करती है, वो कहती है कि आप अपने चैनल पे थ्री से फाइव मिनट का एक छोटा सा वीडियो बना दीजिए, आप अपने चैनल पे अपलोड कर दीजिए। उसके लिए वो बोलते हैं कि अगर आप तीन से पाँच मिनट का वीडियो बनाते हैं तो आपके इसके बदले में, मतलब इसके जो है आपको दस से पंद्रह हज़ार रुपये है, कोई कोई बीस से पच्चीस हज़ार, मतलब हर तरीका का वो आपको ऑफ़र करते हैं प्राइस कि आप हमारे, आप अपने चैनल पे मेरे ब्रांड को प्रमोट करिए, तो उसका वो पैसा देते हैं। तो ये कहलाता है स्पॉन्सरशिप। अब हम आपको बताने वाले हैं कि fake sponsorship क्या होता है। आप देखते होंगे कि आप YouTube channel पे अबाउट ऑप्शन में बहुत से लोग, हर कोई अपना मेल आईडी डालते हैं। तो मेल आईडी डालने में हम आपको एक चीज़ बता देते हैं, कभी भी जिस ईमेल से आपका चैनल बना हुआ उसको कभी भी अबाउट के ऑप्शन में नहीं डालिएगा, क्योंकि उससे आपका चैनल हैक हो सकता है। कभी भी है जो डालिएगा भी तो बिजनेस का ईमेल आईडी डालिएगा। उससे क्या है कि जिसको संपर्क करना होगा वो आपसे संपर्क करेगा। संपर्क का तो पता नहीं, लेकिन अगर आपका ईमेल हुआ तो ट्राई कर सकता है, उससे आपका चैनल हैक होने के चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहला चीज़ आपको समझ में आ गया हो कि अबाउट ऑप्शन में कभी भी जिस ईमेल से आपका चैनल बना हुआ है उस ईमेल को कभी भी मत डालिएगा अबाउट ऑप्शन में, उसमें वही डालिएगा जो आपका बिजनेस का मेल है। अब देखिए, बिजनेस ईमेल डालने से क्या है कि वो उससे सिर्फ आपसे ब्रांड जो होगा कंटेक्ट करना चाहेगा, कंटेक्ट कर सकता है। अब देखिए, बताते होता है क्या कि जो आप अबाउट ऑप्शन में ईमेल देते उसी पे आपको बहुत सारा मेल आता है। मेरे पास भी मेल आया था, अप स्टॉक आया था कि आप तीन से पाँच मिनट का वीडियो बनाइए, आपको दस से पंद्रह हज़ार रुपया पे किया जाएगा। तो देखिए, आप fake sponsorship को पहचानेंगे कैसे? जब भी fake sponsorship आता है तो उसका मेल होता है, मेल में आप उसके यूजर नेम से पहचान सकते हैं। यूजर नेम का मतलब है, अब जैसे देखिए मेरा technical Sonu बिजनेस the rate of Gmail dot com. तो ये पता लग रहा है ना कि technical sonu का बिजनेस आईडी है। तो उसी तरीका से वो जो fake sponsorship होता है वो किसी कंपनी का नाम जैसे लेकर और उसमें कुछ वर्ड ऐड कर देते हैं, तो लोग शुरू में नाम पढ़ के लगता है कि ये फलाने कंपनी का हो, चाहे जो भी कंपनी को आता है तो उसको सच मान बैठते हैं। तो जब भी, भी कोई मेल आए तो उसको आप क्या कीजिए, गूगल पे सर्च कीजिए क्या कोई इस नाम से कंपनी भी है अवेलेबल या फेक है। तो पहले जब भी कभी कोई मेल आए आपको स्पॉन्सरशिप के लिए तो पहले आप उसके नाम को गूगल पे सर्च कीजिए, उससे आपको पता लग जाएगा कि ये कितना सही है और कितना गलत है। कभी-कभी ऐसा होता है कि नाम से भी आता है, तो नाम से आता है तो नाम से कैसे सर्च करेंगे? जैसे ऐसे आ सकता है कि Sonu the rate of Gmail dot com में आता है। अब नेट पे आप सर्च करें, सोनू तो कॉमन नेम है, लेकिन मतलब आपको एक एग्जांपल दिए हैं, जैसे कोई भी नाम हो सकता है। अगर इंडिया से होगा तो वो नाम के साथ अपना मोबाइल नंबर भी देते हैं। अगर इंडिया का मोबाइल नंबर है तो आप आसानी से समझ सकते हैं, प्लस इक्यानवे से स्टार्ट होता है। अगर अदर कंट्री का होगा तो उसको आप देख के ही आसानी से समझ सकते हैं कि इंडिया का नंबर नहीं है, बाहरी नंबर है। तो उससे भी आप पहचान सकते हैं कि ये fake sponsorship है। Fake sponsorship को पहचानने का एक और तरीका है, कभी भी रियल जो स्पॉन्सरशिप होता है डायरेक्ट पैसा की बात नहीं करता है, लेकिन fake sponsorship डायरेक्ट वो पैसा की बात करेगा कि आप तीन से पाँच मिनट का वीडियो बनाइए, इतना से इतना पैसा दे देंगे। तो ये भी एक पहचानने का तरीका। लेकिन इसमें सबसे जो मस्ट तरीका है वो है कभी भी जिस मेल से आया है, आपको आईडी पे मेल किया गया, उस ईमेल आईडी को आप सर्च कीजिए, क्योंकि ऑफिशियल मेल है कि फेक मेल है, आप उसको जब गूगल पे सर्च कीजिए तो आसानी से पहचान सकते हैं। क्योंकि अगर आप नहीं करते तो क्या करता है पता है, आपको बोलेगा तीन से पाँच मिनट का वीडियो बनाने के लिए दे देगा, आपको लिंक प्रोवाइड करेगा, कहेगा इसको आप इंस्टॉल कीजिए। जैसे आप इंस्टॉल कीजिएगा, उनका जो प्रोग्राम जो उन्होंने अपने बना रखा है, लिंक आपको दिया, जो सॉफ्टवेयर तैयार किया, उससे आपके चैनल का पूरा डेटा, चैनल क्या जी सिस्टम पे सिस्टम तक हैक हो जाएगा। खासकर ज़्यादा जो ये ट्राई करते हैं वो इसलिए ट्राई करते हैं कि आपकी चैनल को हैक कर सकते हैं। तो स्पॉन्सरशिप के कारण छोटे से बड़े यूट्यूबर भी फंस जाते हैं, उनको भी नहीं समझ में आता है, क्योंकि अब तीन से पाँच मिनट का कोई वीडियो बनाता है, इतना अच्छा खासा पैसा मिलेगा, कोई भी पर्सन नहीं चाहेगा कि हम इतना पैसा अपने हाथ से जाने दें। तो इसके कारण जल्दबाजी में लोग हैं स्पॉन्सरशिप में उसको रिप्लाई भी दे देते हैं, अब वो जैसे ऐसे बोलते हैं फॉलो कर लेते हैं, तो उस कंडीशन में है कि आपका चैनल हैक हो सकता है। इसलिए आपको अभी हम बता दिए कि कैसे पहचान सकते हैं। नेक्स्ट टाइम से इसी का ध्यान रखिए। चलिए इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं, फिर से मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।